Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं बना रही हूँ बूंदी का रायता। तो ये बूंदी का रायता बहुत ही सिंपल रेसिपी है। इसके लिए मैंने एक एक पैन में तीन कटोरी दही लिया है और इसको अच्छे से मैंने मथ लिया है और उसमें मैंने एक गिलास पानी डाल लिया है। तो ये दही गाढ़ा था, इसलिए मैंने इसमें एक गिलास पानी डाला। और बूंदी का रायता हमारा उत्तर भारत में खाए जाने वाला बड़ा पसंदीदा व्यंजन है और इसको हम दाल या सब्जी के साथ साइड के रूप में खाते हैं या फिर पूरी पराठे से भी हम इसको खाते हैं। तो यहाँ पर मैंने दही मथ के अपना तैयार कर लिया है। तो अब मैं इसमें एक कटोरी बूंदी डालती हूँ। ये बूंदी मैंने रेडीमेड मंगाई है और इसमें ऊपर से मैंने दो हरी मिर्च काट के डाली हैं, थोड़ा सा हरा धनिया डाला है। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फिर मैंने एक जो है पैन लिया है, तड़का पैन, जिसको मैंने गरम होने सिम गैस पर रख दिया है। तो अब मैं इसमें तड़का लगाने की तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे आधा टीस्पून के लगभग ऑयल सरसों का तेल डाला है। तो इसको हम गरम हो गरम करेंगे। गरम करने का मतलब इसको धुआँ निकलने तक गरम करेंगे। जब इसमें से धुआँ निकलने लगेगा, समझ लो ये गरम हो गया है। तो अब इसमें से धुआँ निकलने लगा है, देखिए, और अब ये गरम हो गया है। तो अब इसमें मैं हाफ़ टी स्पून राई डालूँगी। हाफ़ टी स्पून मैंने राई दाना डाला है। राई तड़कने लगी तो अब इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून जीरा डाल दिया और थोड़ी सी हींग डाली है। तो ये तड़का तैयार हो गया। तो मैंने गैस बंद कर दी और ये तड़का मैंने रायते में मार दिया है। और ये देखो तड़का वाला रायता हमारा बूंदी का सिंपल रायता तैयार हो गया है। तो इस तरह से आप भी बनाइए, ये घर में ट्राई कीजिए इसे। और बाद में मैं इसमें नमक डालती हूँ। दही में नमक पहले नहीं डालना चाहिए, पहले से नमक डाल दो तो ये बहुत खट्टा हो जाता है। तो इसमें मैंने बाद में नमक डाला है। तो ये नमक डाल दिया और रायता बिल्कुल तैयार है सर्व करने के लिए। आप भी इसे अपने घर पे ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।